गाइस गुड मॉर्निंग आज संडे है। पता है मेरा पति के साथ रहने का ज़िद, मेरा मेरा लाइफ मेरा करियर मेरा सब कुछ बर्बाद किया। मेरा शादी करने का डिसीज़न मतलब क्योंकि हम घर की बड़ी बेटी थे। और कोई भी शादी क्यों करता है? इसीलिए ना कि उसको एक लाइफ पार्टनर मिले और वो मतलब दूर तक जाए। दूर तक इन द सेंस कि वो लॉन्ग टर्म के लिए हो लाइफ टाइम के लिए हो। लेकिन मेरा ये डिसीज़न ज़िंदगी का सबसे बड़ा गलती था। आज हम किसी भी वकील से मिलते हैं ना, वो हमको ये बोलते हैं कि आप केस नहीं करके बहुत बड़ा गलती किए हैं, बहुत बड़ा गलती। क्योंकि सामने वाला जब आपके लिए कोर्ट कचहरी सब जगह चला गया तो उसके मन में आपके लिए फिर कुछ है ही नहीं। मतलब देखा जाए तो यही बोल सकते हैं कि बस इंटेंशनली धोखा देना। अब भाई जिसके साथ बीतता है ना वही जानता है। यहाँ पे बहुत लोग ज्ञान देते हैं, उटपटांग भी व्यूज़ के लिए करती है, टीआरपी नहीं भी, हाँ व्यूज़ चाहिए, व्यूज़ के लिए करती है और पॉपुलैरिटी चाहिए, फेमस होना चाहती है। कितने किस तरह के मतलब उनको क्या बोलेंगे, क्या शब्द उनके लिए हम प्रयोग करें कि कोई क्यों करेगा, इस चीज़ के लिए क्यों करेगा। जो लोग बोलते हैं ना कि हाँ सिर्फ व्यूज़ के लिए ड्रामा ये वो वो वो, तो एक और भी चीज़ है कि मेरी बेटी है, सबको पता है, मेरे बच्चे का खर्चा पिछले तीन साल से कम्प्लीटली, तीन साल से ज़्यादा, इक्कीस में हम लोग का ऐसा हुआ था, इक्कीस बाईस तेईस चौबीस ख़त्म होने को है, मतलब साढ़े तीन साल हो गया। साढ़े तीन साल से वो इंसान एक फूटी कौड़ी नहीं दिया है अपने बच्चे के लिए भी। सिर्फ शादी करने का मतलब ये थोड़ी होता है कि सब बस मज़े करो, बस सो और उसको जितना जितना भी टॉर्चर करना है, या तो मेंटली या तो फिजिकली या तो सामाजिक तौर पे हर तरह से उसको लड़की को टॉर्चर करो, फिर लात मार के भगा दो। क्योंकि ये लोग यही किया। मेरा जो सारा बात होता है ना वो देखिए यूट्यूब पे है तो वो रिकॉर्डेड है। ये लोग जो पीछे करता है, ये लोग जो पीछे में करता है, जो ये लोग कांड कर रहा है, जो इसकी बहन लोग कांड कर रही है, इसकी माँ कांड कर रही है, ये ये लोग सोशल मीडिया पे इसीलिए भी तो नहीं आया, इसीलिए नहीं आया। सोशल मीडिया पे भी ना हर कोई ऐसे नहीं आ सकता ना, जिगरा वाला इंसान आ सकता है, जो सही हो वही आएगा, ऐसे कोई नहीं आ सकता है। आज माँ बहन का ही then था कि दूसरा सगाई किया, माँ बहन का ही then था। मुर्गा प्रसाद अग्रवाल, मुर्गा जी का पूरा पूरा हाथ था। मुर्गा जी उस घर के मालिक हैं और मालिक होने के नाते वो गुड्डू अग्रवाल का ज़िंदगी एकदम झंड कर दिए और सिर्फ और सिर्फ अपनी दोनों बेटियों के बारे में सोचे हैं वो इंसान और अपना बेटा के बारे में सोचे हैं। अपना बेटा को लेके बहुत पॉजिटिव है, इकलौता बेटा है ना, बहुत पॉजिटिव है ना। सबका समय आता है, सबका समय आता है। अगर किसी के साथ गलत करोगे ना तो गलत तुम्हारे साथ भी आज ना कल तो निकलेगा ही। जो लोग बोलते हैं ना पति के नाम पे व्यूज़ लेती है, सिर्फ सिंपत्ति गेन करती है, अरे हाँ लेते हैं पति के नाम पे व्यूज़ तो। हाँ अभी हम बहुत रूड बोल रहे हैं थोड़ा सा, लेते हैं पति, मेरा पति है, लीगली वो पति है मेरा, हम तो डाइवोर्स दिए नहीं है ना, हम कई बार बोले हैं, तो उसके नाम पे व्यूज़ ले या फिर कुछ भी ले, सामाजिक तौर पे शादी हुआ है, हक से लेने का हक है, क्यों नहीं लेंगे? उसके नाम पे ही कमाए। जब आ, कुछ दिया नहीं अपने बच्चे को, छोड़ दिया सड़क पे, कभी बच्चे को देखने तक नहीं आया, उसको कभी दया नहीं लगा अपना बच्चा, बाप रे बाप, कैसे कोई इंसान ऐसे कर सकता है यार, जो अपना पैदा किया हुआ बच्चा का नहीं हुआ। अब आप लोग अभी सोचेंगे शिवानी सुबह सुबह ये सब बात आप क्यों, मतलब अभी एकदम सुबह का टाइम है, हमको कुछ पता चला ये लोग के बारे में। लड़की, जिस लड़की से शादी कर रहा है उसका बाप, उसका बाप और उसका चाचा, आ, वो लोग आ रहा है डाल्टनगंज का मकान देखने, छुप छुपा के डाल्टनगंज का मकान देखने आ रहा है कि जहाँ रहा है। मे भी हो सकता है कुछ शक लगा हो लोगों को, कुछ डाउट लगा हो, तो देखने आ रहा होगा कि क्या है इधर का सारा सीन, क्योंकि वो लोग है बहुत दूर से, चाहेगा तो भी नहीं पता लगा पाएगा, मतलब मेरे तक, मेरे थ्रू कैसे पहुंचेगा। सोशल मीडिया पे भी है तो हम अपना नंबर ऐसे तो पब्लिकली नहीं कर सकते हैं ना, तो आ रहा है वो लोग। लड़की का बाप और चाचा यहाँ डाल्टनगंज का मकान देखने, जो अभी तक लीगली मेरा ससुराल है। किस दिन आ रहा है ये नहीं पता है हमको, लेकिन सुने हैं कि आज कितना है, अभी सितंबर सितंबर चल रहा है ना, अक्टूबर में आएगा, अक्टूबर मिड में, मिड अक्टूबर में आना है लोग को। देखते हैं क्या कर सकते हैं।